अगर आप एक क्रिएटर हो तो क्या करोगे तो फिर चलो देखते हैं इस वीडियो में की यूट्यूब बंद हो जाने से क्या पॉसिबिल्टीज हो सकती है तो पहला मिलियन सब वीडियो जो यूट्यूब में अप्लोड़ेड है वो एक बार में डिलीट हो जाएंगे लोगों के पास उनको एक्सेश करने का कोई जर्या नहीं बचेगा इससे लोगों को फ्रस्टेशन होगा और यूट्यूबर्स को भी फ्रस्टेशन होगा दूसरा, सोशल मीडिया सोशल मीडिया में अभी जितना crowd है उससे double या triple crowd आके ये discuss करने लगेंगे कि YouTube बंद हो चुका है इससे social media भी overcrowd हो जाएगा और इसका भी server down होने का chances बढ़ जाएगा तीसरा YouTube को जो full time लेके चल रहे है या part time लेके चल रहे हैं उनका income source बंद हो जाएगा लोगों की job भी चा सकती है company का advertisement जो YouTube में चलते थे वो भी loss में चले जाएगे और साथी साथ Google का भी इसमें loss हो सकता है जो था students या जो भी learners है जो YouTube में आके चीजे सीखते हैं उनका एक major learning source चला जाएगा YouTube बंद होने से लोगों का time जो घंटों घंटों तक YouTube चलाने में जाता था वो बच जाएगे पर हम इंसान है तो कुछ और जरिया तो obviously मिल जाएगा but YouTube एक काफी major role निभाता है day to day life में platforms like Vimeo, Dailymotion यह सब अपना marketing बढ़ा के लोगों को attract करने का कोशिश करेंगे advertisement के लिए companies दूसरे platforms देखेंगे नय नय learning platforms निकलेंगे और जो भी paid courses था paid videos था वो सबका free होने का chances बढ़ जाएगे या फिर और ज्यादा high price होने का chances बढ़ जाएगा लोगों का भी distraction कम हो जाएगा और productivity भी increase हो जाएगा तो ऐसे करके अच्छे या तो बूरे चीजे देखने को मिल सकता है YouTube इस वीडियो का एक ही मतलब था कि आप content creator बना आप यह मत सोचो कि आप सिर्फ एक YouTuber हो आपको अलग-अलग platforms explore करना चाहिए अपना content showcase करने के लिए क्या पता आपका audience YouTube में है भी या नहीं तो content creator बने हर platform में अपना talent दिखाए knowledge share करें आप लहर application का भी यूज कर सकते हैं लाइफ रूम्स के मदद से आप engagement बना के रख सकते हैं अपने community के एंदर ऐसे interesting content के लिए बने रहे हैं लहर के साथ और आप पताई यह comments में कि यह content कैसा लगा और कैसा आपको content आने वाले वीडियोस में चाहिए हम आपके लिए वीडियोस ज़रूर बनाते रहें थैंक यू सो मच मिलते हैं नेक्स वीडियो